रुद्रेश्वराय शिव रुद्रेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। रुद्रेश्वराय शिव रुद्रेश्वराय।
सियावर रामचंद्र भगवान की जय हो, पवन पुत्र हनुमान की जय हो जय हो तैतीस करोड़ देवी देवताओं की। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे अपने अपने घरों में। मैं भी ठीक हूँ, मुझे जुकाम हो रहा है, आवाज़ से ही पता चल रहा होगा। और अपना जो है वेट लॉस जर्नी चल रही है। मैंने सत्रह से अट्ठारह किलो वेट लॉस किया है और ये जर्नी मैंने कैसे जो है मैंने क्या ट्रिक एंड अपनाया है, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने बत्तीस बार का फार्मूला अपनाया है। पहले मैं बता देती हूँ, मुझे शुगर है यानी डायबिटीज़ है, थायराइड है, बीपी है, नसों जो कंधा है ना उसमें नसों का गुच्छा बना हुआ है, बी बारह है, विटामिन डी की कमी है और हर दो साल में मुझे पथरी हो जाता है। इतने रोग होने के बावजूद भी मैंने सत्रह से अट्ठारह किलो अपना वेट लॉस किया है। तो ये चौंकाने वाला परिणाम जो है बत्तीस बार के फार्मूले से ही मुझे मिला है। बत्तीस बार का फार्मूला क्या है वह आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप चाहे एक्सरसाइज करो या न करो, मॉर्निंग वॉक करो न करो, रात को टहलो या न टहलो, आप कुछ छोड़ो या न छोड़ो, आप सब कुछ खाते हो, तला भुना फास्ट फूड और कुछ भी खाते हो चाहे, लेकिन आपको करना क्या है, उसको बत्तीस बार का फार्मूला आपको अपनाना है। तो ये क्या है, ये ये है कि आपको किसी भी चीज़ को इतना चबाना है, इतना चबाना है मुंह में कि वो लिक्विड बन जाए, पेस्ट बन जाए। उसके बाद में आपको गले में से नीचे गिटकना है, है ना। मतलब आपको जो जब तक उसको चबाते रहना है, बत्तीस से छत्तीस बार आपको चबाना है जब तक कि वह बिल्कुल पेस्ट ना बन जाए। दूसरा गस्सा आपको मुंह में तभी रखना है। एक रोटी के आपको चालीस से छत्तीस से चालीस टुकड़े करने हैं, थर्टी सिक्स से फोर्टी टुकड़े करने हैं, यानी और मीडियम साइज की है तो, और बड़ी बड़ी है अगर रोटी तो आपको कम से कम भी छियालीस या पचास टुकड़े आपको करने हैं, फोर्टी सिक्स टुकड़े आपको करने हैं, फोर्टी से फोर्टी सिक्स, चालीस से छियालीस टुकड़े आपको करने हैं। और अगर आप चूर मसल के खाना खाते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, चूर मसल के आधा तो वो लिक्विड वैसे ही हो जाएगा, पेस्ट बन जाएगा और फिर मुंह में चबाओगे वो अलग है। तो ये है बत्तीस बार का फार्मूला। आप चाहे फास्ट फूड खाओ, चाहे मीठा खाओ, चाहे आप जो है तला भुना खाओ, पकोड़े, कचौरी, समोसे, मीठे में रसगुल्ले, गुलाब जामुन, बर्फ़ी, फास्ट फ़ूड में आप नूडल्स, बर्गर, पिज़्ज़ा वगैरह कुछ भी खाओ, है ना, मोमोज़ वगैरह, लेकिन आपको बस यही है कि उसको चबा चबा के खाना है, चबा चबा के खाना है, आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है, है ना। एक आपको मोटे अनाज का उपयोग करना है, जैसे ज्वार, बाजरा, मक्का, बेजल की रोटी का उपयोग करना है। और आपको जो सीजनेबल फ्रूट होते हैं वो खाना है, ड्राई फ्रूट खाने हैं और आपको पानी अधिक मात्रा में पीना है, दही छाछ का प्रयोग करना है। आपको दही छाछ का प्रयोग शाम को मत करिएगा, नहीं तो रिज़ल्ट बहुत ख़राब आपको मिलेंगे, है ना। उससे लाभ की बजाय आपको नुकसान होगा। और आपको जो है खूब सारा सैलड खाना चाहिए, है ना। कुछ भी ना हो तो आप प्याज ही खाइए, चाहे ककड़ी, टमाटर, प्याज, और सर्दी में जो गाजर आती है वो खा सकते हो, पत्ता गोभी खा सकते हो, लेकिन कुछ भी ना हो तो प्याज खा लीजिए, दही छाछ लीजिए और रोटी कम और सब्जियां ज़्यादा लीजिए। जो सीजनेबल सब्जियां आती है उसका प्रयोग कीजिए, है ना। और आपको है ना रोटी चूर मसल के ही खानी है और मिक्स दालों का उपयोग कीजिए, क्योंकि एक ही एक तरीके की दाल खाते हैं ना तो उससे क्या है विटामिन प्रोटीन की कमी हमारे शरीर में होने लग जाती है। अपन प्योर वेजिटेरियन है, इस वजह से अपन को इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मिक्स दालों का उपयोग हमें करना है। अलग अलग बदल बदल के दाल बनानी है, एक ही एक तरीके की दाल नहीं खानी है कभी भी। अगर मिक्स दाल नहीं भी बनाओ तो आपको अलग अलग बदल बदल के दाल खानी है, है ना। उसके बाद आपको सूजी से बनी हुई चीज़ें आपको खानी है। नाश्ता आपको स्किप नहीं करना है, नाश्ता आपको ज़रूर करना है। और पपीते का सेवन प्रेग्नेंट लेडी को नहीं करना है, नहीं तो उससे अबॉर्शन के चांसेस रहते हैं। सिया सीड्स का आप उपयोग करते हो तो उसको दो घंटे पहले पानी में गला दीजिए, फिर किसी चीज़ में मिक्स करके या प्लेन ही आप पी सकते हो। सूखा अगर आप खाओगे तो वो हाथों में जाके फूल जाता है और इससे मौत भी हो सकती है। कई लोगों की मौत हो चुकी है सिया सीड्स की वजह से। और अगर आप शहद का उपयोग करते हैं तो उसको गर्म चीज़ों या गर्म पानी में शहद का उपयोग नहीं करना है, क्योंकि उससे रिजल्ट है ना फिर गलत आएंगे, आपको लाभ की बजाय नुकसान होगा। और आपको प्रचुर मात्रा में सब्जियों का उपयोग करना है। डायबिटिक पेशेंट हो तो अभी जो है सीजनेबल जामुन बहुत ज़्यादा आ रहा है, मेथी दाने की सब्जी का प्रयोग कीजिए। लौकी की सब्जी जो है अपना फैट कम करती है पेट का, तो वो ले सकते हो। लौकी का जूस खा लेते हैं कई लोग, तो ये चीज़ आप ले सकते हो। इसके अलावा बत्तीस बार का फार्मूला आप काम में ले सकते हो। तो ये तो हो गया हमारा आज का जो बत्तीस बार का फार्मूला मैंने जो अपनी वेट लॉस जर्नी है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो हर ब्लॉग में अलग अलग टिप्स शेयर करूँगी और मैं डेली रूटीन डेली ब्लॉग डालती हूँ, तो वो भी मेरा साथ में चल रहा है। तो बने रहिए ब्लॉग के अंदर।
यहाँ स्वामी जी के लिए मैंने काढ़ा बनाया है तो उनको जुकाम खांसी हो रहा है तो यहाँ पर मैंने काढ़ा बनाया है। एक गिलास दूध जब थोड़ा रह जाए उतना गाढ़ा करना है और उसके बाद में पी लीजिए। आप तुलसा जी के पत्ते या तुलसा जी के बीज भी इसमें डाल सकते हो, जो मंजरी होती है ना, या तुलसा जी की डंडियाँ भी तोड़ के डाल सकते हो, पर मैं लाना भूल गई थी, फिर शाम को क्या है तोड़ते नहीं है, इसलिए फिर मैं नहीं डाली मैंने। इससे पहले मैं क्या बोली हूँ जो पता नहीं है, मैं दूसरे दिन वापस एडिटिंग कर रही हूँ। तो गाइज़ अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। Thank you so much everyone. और लाइक सब्सक्राइब का कोई पैसा नहीं लगता है। यहाँ मैंने दलिया बनाया है, दलिया नहीं सॉरी चावल बनाए हैं। <laughs> और यहाँ पर ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का व्यू है। तो यहाँ पर स्वामी जी अपना नाश्ता कर रहे हैं और ये नमकीन वगैरह लेके आए हैं। एक मोटी नमकीन भी मैंने मंगाई थी लेकिन वो मिली नहीं उनको यहाँ पर। और ये जो छाछ की थैली भी ले आए हैं, वो अपना नाश्ता कर रहे हैं। ये शर्ट रखी है तो अभी खोली है उन्होंने, अभी बाहर से ही आए हैं वो दूध वगैरह लेके। और चलिए गाइज, मैं जो डेली रूटीन डेली व्लॉग्स डाल रही हूँ वो तो आपको कैसे लग रहे हैं बताइएगा। और लाइक सब्सक्राइब शेयर सपोर्ट कीजिएगा। घंटी का बटन बेल आइकन का ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव में मेरे चैनल के लिंक को शेयर कीजिएगा। Instagram Twitter Facebook WhatsApp WhatsApp group में मेरे चैनल के लिंक को शेयर कीजिएगा। आज मैं है कीकोड़ा की सब्जी बना रही हूँ। आप इसको क्या बोलते हैं? ये कई तरीके से ये सब्जी बनती है। कई लोग इसमें आलू डालते हैं, प्याज, मिर्ची, धनिया ये सब डालते हैं, टमाटर वगैरह। और कई लोग इसको तेल में पहले फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए यहाँ पर मंदिर के बर्तन मैंने मांज दिए हैं। तेल में फ्राई करके और बाद में जो है इसमें मसाला डालते हैं। और कई लोग पहले मसाला भूनते हैं फिर इसको डाल देते हैं। कई लोग उबाल के इसको बनाते हैं। अलग अलग तरीके से ये बनती है। और यहाँ पर ये चिड़िया का दाना पानी मैंने रख दिया है। पानी तो टंग ही रहा है, डा भर देती हूँ उसमें। और दाना ये मैंने यहाँ पर उस जो खाते हैं वो दलिया, खिचड़ी, हलवा, चावल, रोटी रोटी चूरी हुई वो सब, और पुरानी थाली मैंने उठा ली है। तो चलिए गाइस, थोड़ा क्लिप को मैंने फास्ट कर रखा है इसलिए ना दौड़ रहा भाग रहा है ये <laughs> वीडियो क्योंकि बहुत लंबा हो रहा था, एक घंटे का करीबन वीडियो हो रहा था, तो ये छोटा करा है मैंने, शॉर्ट करा है। यहाँ पर ये मिस्त्री भाई साहब जो हैं ऊपर टाइल्स वाले भाई साहब हैं, उनके लिए मैं चाय लेके जा रही हूँ। और आज जो लेडीज साथ में नहीं आई है तो मैं आवाज़ लगा रही हूँ, तो यहाँ पर स्वामी जी आ गए हैं तो वो ले जा रहे हैं चाय, वो थे ऊपर। और अब जो है यहाँ मैंने मेरी चाय ले ली है, मैं टोस्ट लूँगी दो। और आज मैंने ताज़ा है ना गरम रोटी दो ज़्यादा बनाई थी, उसको छाछ में गलाया था। आप कभी भी रोटी छाछ में खाना आपको पसंद है ना तो ठंडी बासी रोटी मत खाइएगा, ताज़ा ही तुरंत बनाकर और उस रोटी को तोड़ के छाछ में गलाइए। देखिए फिर उसका टेस्ट कितना अच्छा आता है। और उसमें प्याज डालिए और आप चाहो तो जो ताज़ा पुदीना होता है ना उसकी चटनी डाल सकते हो, हरा धनिया कट करके डाल सकते हो और प्याज। और आ, मैंने तो पुदीना पाउडर डाला था, जीरा डाला था, काला नमक और सादा नमक और प्याज डाला था, है ना। और ये भाई साहब की चाय दोबारा देने जा रही हूँ। एक बार तो स्वामी जी ने दे ही दी थी, मैं दोबारा जा रही हूँ, लेकिन फिर हुआ क्या मेरे साथ है ना <laughs> एक लफड़ा हो गया। भाई साहब है ना यहाँ से जा चुके थे, मैं आवाज़ लगा रही थी, आवाज़ लगाई तो उन वापस रिप्लाई नहीं आया, तो मैं ठेठ ऊपर गई देखने के लिए। देखा तो भाई साहब यहाँ से चले गए और मैं बिना बात के चाय बनाई मैंने। और मीठी चाय अलग है, मुझे डायबिटीज़ है, मैं फीकी चाय पीती हूँ, तो ये मीठी है तो मेरे किसी काम की नहीं है, फेंकने में गई, क्योंकि कोई नहीं पीता और चाय मैं ही पीती हूँ और मैं फीकी पीती हूँ, तो फिर ये मेरी फीकी चाय है, ये मीठी रखी हुई है। अब भाई साहब का पता ही नहीं चला <laughs> वो कब चले गए। अब मैं तो दो तीन बार देती हूँ, जिस दिन लेडीज़ नहीं आती तो दो तीन बार चाय देती हूँ। और मेरे ना मेरे को नींद भी आ रही होती है तो टेंशन बनी हुई रहती है कि भाई चाय देनी है, चाय देनी है। नींदों में से उठ के तो मैं चाय देने गई, बनाई मैंने बड़ी मुश्किल से तो हिम्मत करके, और फिर वो भाई साहब जा चुके थे। यहाँ चिड़िया के घोंसले बना रखे हैं मैंने, ये देखिए इस तरीके से आप बांध सकते हो, ये देखिए। और यहाँ अमेज़न से पार्सल आए हैं तो वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मैं किसी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रही हूँ गाइस, मैं पैसे दे के और खुद मंगवाती हूँ सामान। तो ये मैंने एक लेगी पहले मंगवाई थी, इतनी सॉफ्ट इतनी अच्छी निकली कि मैंने एक और लेगी मंगवा ली। वैसे और कलर की मेरे पास है, वाइट कलर की भी है, लेकिन उसका क्या है नाड़ा इलास्टिक है ना वो ढीला हो गया है, तो फिर मैंने ना ये वाली एक और मंगवाई और वो टू एक्सल की है, ये थ्री एक्सल मैंने मंगवाई है। और ये गाउन मैंने एक पहले मंगवा के देखी है तो बहुत अच्छी थी, मेहरून कलर की, तो मैंने उसके सारे कलर ऑर्डर कर दिए। तो ये देखिए, जो मम्मी को पसंद आएगी वो मैं मम्मी को दे दूंगी, और जो अगर आ, मम्मी बोल देगी भाई ये वाली मेरे को नहीं चाहिए तो वो मैं रोक लूँगी। मैंने मम्मी के लिए ख़रीद लिए, करीबन मैंने दस से बारह गाउन मैंने मम्मी के नाम की ख़रीद ली है। मम्मी को जो पसंद आएगी छः सात गाउन में मम्मी को दे दूँगी। छः सात साल भर के लिए काफ़ी है, फिर और चाहिएगी बीच में तो और दे दूँगी, है ना, क्योंकि मम्मी कहाँ पर लेने जाएगी, मैं तो क्या है वो यहाँ पर ऑर्डर करके मंगवा लूँगी। और चाहिए जो जो जितनी भी पसंद आएगी मैं मम्मी को सारी ही दे दूँगी। तो मम्मी को गाउन पहनना स्टार्ट करवाऊंगी। पाँच मीटर की साड़ी पियर में पहनती है वो, इतनी भरी गर्मी में और बोलो, बेटे की ही शर्म आती है मम्मी को। मेरा भाई योगेश है ना, उससे ही शर्म आती है। मेरी मम्मी पल्ला नीचे से मतलब पल्ला नहीं खिसकने देती, वो जैसे ही आता है ना, वैसे पल्ले को फटाक से है ना ओढ़ती है, जैसे कि वो ससुर हो। <laughs> ससुर जी का करता है ना लोकलाज वैसे। अरे बेटे से काई की शर्म यार मम्मी। <laughs> मैंने मम्मी को बोला, मैंने कहा यार ऐसे तो मैं मेरे बेटे से शर्म करूँ ना तो मैं जी नहीं पाऊँ। मैं तो ऐसे ही गाउन में रहती हूँ, ना तो कोई चुन्नी डालती हूँ, ना कोई पल्ला डालती हूँ बेटे के सामने, है ना। <clears throat> और यहाँ पर क्या है, मैंने हल्दी और नमक डाल के और ये किकोड़े को है ना, वो मैंने उबाला है और यहाँ मैं है ना खीर बना रही हूँ। तो ये केसर के लच्छे हैं, इसको मैं है ना थोड़ा दूध डाल के और घोल के रख रही हूँ ताकि ये कलर छोड़ देगा, खुशबू आ जाएगी। और यहाँ मेरी खीर बन के तैयार है, बस इसमें चीनी डाल दिया मैंने और काजू डाल दूँगी। और इधर ये मेरे करेले भी है ना उबल गए और प्याज और मिर्ची कट करी है मैंने और बस करेले डाल दूँ, हल्दी मिर्ची नमक धनिया पाउडर बेसिक मसाले हैं वो डालूँगी। आप इस किकोड़े की सब्जी ऐसे बोलते हैं दुनिया की सबसे ताकतवर सब्जी है ना किकोड़े की सब्जी होती है। तो साल में एक या दो बार किकोड़े की सब्जी जरूर खानी चाहिए, ऐसा बोला जाता है। पहले के बुजुर्ग लोग बोलते हैं कि ये ताकतवर सब्जी साल में एक या दो बार जरूर बनानी चाहिए सीजन में, और इससे ताकत मिलती है पूरे साल भर के लिए। जैसे कि सर्दी में लड्डू खाए जाते हैं ना गोंद के, और फिर बोला जाता है कि पूरे साल भर के लिए खाए जाते हैं, उससे ताकत मिलती है। उसी तरीके से किकोड़े की सब्जी में दुनिया दुनिया के सबसे ज्यादा ताकतवर सब्जी किकोड़े की सब्जी होती है। इसको आप कैसे भी बना सकते हो, कई लोग पानी वाली भी बनाते हैं। और यहाँ मैंने बनाई है अरबी, तो अरबी मैं ना पानी वाली बना रही हूँ आज, और सूखी वाली मैंने पहले शेयर करी है। अरबी को हमेशा अजवाइन और राई से छोंका जाता है, तो मैंने अजवाइन, राई और हींग से छोंक लगाया है। इसमें आप प्याज, हरी मिर्ची, हरा धनिया हो ना आपके पास तो वो डाल दीजिए, बहुत ही अच्छी लगेगी। और ये देखिए गाढ़ी गाढ़ी हमारी खीर बन के तैयार है। आ गया ना मुंह में पानी, है ना। ऊपर से आप चाहो तो इसको डेकोरेट कर सकते हो पिस्ता, काजू और बादाम के थोड़ी सी टुकड़ों से, या सिल्वर पेपर आता है ना वो भी आप लगा सकते हो। मैंने भगवान जी के भोग लगाने के लिए निकाल लिए, राम भगवान जी के, दयाल महाराज जी के दो, अभी देखा आपने दो कटोरी में निकाल लिए और भोग लगा दिया है। और यहाँ मैंने स्वामी जी की थाली सर्व कर दी है। तो अरबी की सब्जी, किकुड़े की सब्जी, रोटी और खीर। तो आज का हमारा खाना यही है। ककड़ी रख दी है, आ जाइए आप भी खा लीजिए, आ गया ना मुंह में पानी। और बस आ, अब जो है स्वामी जी यहाँ पर रेस्ट कर रहे हैं, मैं उनको आवाज़ लगा रही हूँ आ जाइए। तो वो खाना खाते हैं ना तो किसी न किसी का फ़ोन आ जाता है। ये देखिए अब मैं स्वामी जी को ही दूंगी उठा के ले आई हूँ मंदिर में से, अब स्वामी जी को दे दूँगी कि भाई आप खा लीजिए। तो बस स्वामी जी खा लेंगे, भोग लगी हुई, प्रसाद है भगवान का, राम भगवान और दयाल महाराज जी का प्रसाद है तो वो स्वामी जी खा लेंगे। और सुबह स्वामी जी को है ना ठंडी खीर खाना बहुत ज़्यादा पसंद है तो उनके लिए मैंने उठा के रख दी और मेरे लिए एक कटोरी मैंने फीकी खीर निकाल ली है। तो किशमिश डालने से क्या है, थोड़ा सा मिठास आ जाता है, पर आज मेरे पास किशमिश नहीं थी तो मैंने नहीं डाला। तो कोई बात नहीं, मैं है ना इसमें या तो शहद के दो चार जो है टपका लूँगी।